lakhimpur kheri मामला योगी सरकार की मुश्किलें बढ़ाता जा रहा है। सरकार पूरी तरह से बैकफुट पर है और लगातार गलतियां करती जा रही है। दूसरी ओर किसान और विपक्ष बेहद गुस्से में है। Rahul Gandhi आज लखनऊ पहुंचे। शुरुआत में तो योगी सरकार ने उन्हें रोकने का ऐलान किया, लेकिन कांग्रेस नेता की तेवर देख योगी सरकार झुक गई और उन्हें lakhimpur kheri जाने की इजाजत दे दी। तो आज दिन भर lakhimpur kheri मामले में क्या हुआ खास, देखिए ये रिपोर्ट।
lakhimpur kheri विवाद जब से शुरू हुआ है, हर दिन एक नया मोड़ देखने को मिल रहा है। सरकार जितना इस मुद्दे को दबाना चाह रही है, विपक्ष उतना ही इस मुद्दे को हवा दे रहा है। उसी कड़ी में अब कांग्रेस सांसद Rahul Gandhi महासचिव priyanka gandhi के साथ lakhimpur kheri पहुंचे और पीड़ित परिवार से मुलाकात कर न्याय और मदद दिलाने का आश्वासन दिया है। आपको बता दें कि अभी तक घटनास्थल पर विपक्ष के किसी नेता को जाने की अनुमति नहीं थी, जिस बात का पूरा विपक्ष विरोध कर रहा था। शिवसेना नेता संजय राउत ने तो यहां तक कह दिया था कि यूपी क्या भारत में नहीं है। इसके अलावा Rahul Gandhi ने आज सुबह प्रेस कॉन्फ्रेंस कर सरकार पर जमकर निशाना साधा था। उन्होंने कहा था, हमारी गलती क्या है, हमें क्यों रोका जा रहा है। विपक्ष के बढ़ते सवालों और गुस्से को देखते हुए योगी सरकार ने विपक्ष को घटनास्थल पर जाने की अनुमति दे दी है, जबकि पहले Rahul Gandhi की अर्जी को ठुकरा दिया गया था। अनुमति मिलने के बाद राहुल पहले लखनऊ पहुंचे और उसके बाद राहुल पहले सीतापुर गए। सीतापुर से priyanka gandhi भी Rahul Gandhi के साथ Lakhimpur पहुंची। इसके अलावा पंजाब और राजस्थान के मुख्यमंत्री भी राहुल के साथ lakhimpur kheri पहुंचे। दोनों ही मुख्यमंत्रियों ने जान गंवाने वाले किसानों के परिवारों को 50-50 लाख रुपए देने का ऐलान किया है। वहीं दूसरी तरफ केंद्रीय मंत्री अजय मिश्रा की मुश्किलें बढ़ती दिख रही हैं। किसान उनके इस्तीफे पर अड़ गए हैं। विपक्ष भी मोदी सरकार पर दबाव कम नहीं कर रहा है। महाराष्ट्र की महाविकास अघाड़ी गठबंधन ने 11 अक्टूबर को महाराष्ट्र बंद का ऐलान भी कर दिया है। पंजाब कांग्रेस के नेता परगट सिंह ने ऐलान किया है कि पंजाब से 10,000 गाड़ियों का काफिला lakhimpur kheri जाएगा। bjp सरकार की ताकत के आगे ना किसान दबेगा और ना ही कांग्रेस। DB Live की रिपोर्ट।